हलो दोस्तों जय हैं कैसे आम सब लोग मस्त हैं चकास वेरी गुड तो चलो दोस्तों आज स्टाट करते हैं पर्मुटेशन एंड कॉंबिनेशन की फस्ट एक्सरसाइज ठीक है अच्छा बच्छो यह चेप्टर बड़ा ही मज़ेदार है और सारा का सारा चेप्टर लॉजिक है मैंने आप लोगों को पहली बता रखा है अच्छा बच्छो इस चेप्टर को अगर समझना है तो सबसे पहले आपको इसका इंट्रोडेक्शन पार्ट जरूर देखना पड़ेगा अगर आपने अभी तक बो नहीं देखा तो जल्दी से देख लो डिस्क्रिप्शन में कि दिया हुआ है वरना को समझ में नहीं आएगा इसमें ठीक है ना तो स्टाट करें चलो फिर यार स्टाट करते हैं तो देखो बच्छो यह स्क्रिण पर देखिए आपका पहला कुश्चन गिवेल है क्या कह रहा है इसमें हाओ मैंनी थ्री डिजिट्स नंबर कैन वी फॉ फ्रॉम फ्रॉम देडिजिट वान तो थ्री फॉर फाइफ ठीक है और पहला देखो इसमें पार्ट बोला है फर्स पार्ट में क्या बोला है कि रिपीटीशन ऑफ दा डिजिट्ट इस एलाओ रिपीटीशन जो है वह अलाओड है आप देखो पिच्छो मतलब समझो इस कोस की चार-फाच पांच पांच ऑप्शन है तो अब मुझे बताओ यहां पर अगर आप ध्यान से देखिए यहां पर मेरे पास कितनी चॉईस है यहां पर एली जगापर मैं 1 भी भर सकता हूँ, 2 भी भर सकता हूँ, 3 भी भर सकता हूँ, 4 भी 5 मतलब में बिल्कुल free हूँ न, कोई फरक नी पड़ता है इन 5 न से कोई भी एक number में भर दो कोई दिक्कत है भर सकता हूँ, तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो कि बच्चों, first place, first place can be filled, first place can be filled कितने तरीकों से by five ways five ways पांच तरीकों से पहला जो ये place है पहला जो box है वो भरा जा सकता है भरा जा सकता है ना तो मेरे पास यहाँ पे पांच तरीके हैं मतलब इन पांचों में से कुल भी एक number भर दूँ हो इफरेक लिए पड़ेगा ठीक है अच्छा उसके बाद में बेटा second number पर देखो अगर यहाँ की बाद करें इसने बोला है repetition allowed है तो अगर repetition allowed है तो यार यहाँ पर फिर से वही पांच तरीके फिर से बन गए मैं यहाँ पर one, two, three, four, five कुछ भी भर लो क्यों repetition allowed है जैसे मान लो मैंने यहाँ पर three भर दिया था लेकिन repetition allowed है तो फिर से यहाँ पर three भर सकते है नहीं भर सकते है तो अगेर मेरे पास कितने है पांच तरीके तो फिर से भाई ची second place can be fed by five ways हो गया गी नहीं हो गया अच्छा तीसरे पर आते है तीसरे यहाँ पर देखो तीसरा place जैसे मान लो यहाँ पर मैंने two हर लिया तो फिर से क्या फरक पड़ता है तो फिर से भर सकते है repetition फिर allowed है तो फिर से यहाँ पर मेरे पास वापस कितनी choice हो गई one, two, three, four, five मैं आपर फिर भर सकता हूँ इन पांच हो ऐसे कोई भी नमबर तो फिर से मेरे पास पांच चोई हो गई तो टोटल नमबर ओफ वेज हमें क्या करना है पच्छों इनको multiply करते है तो इनको multiply करतों five into five into five कितना रहेगा one twenty five total number of वेज total number of वेज कितने हो लाएंगे one twenty five हो जाएंगे यानि एक सो पत्चिस एक सो पत्चिस ऐसे आप वेज बना सकते हो ऐसे आप बना सकते हो number three digit के ठीक है एक सो पत्चिस नमबर बन सकते हैं कितने three digit के जहां पर repetition allowed होगा ठीक अच्छा लिए जो लाइन है ना कि पहला फर्स्ट प्लेस के इतने वेज सम्थिं इस तो यह में बार बार नहीं लिखुँगा यह आपको इपर समझने के लिए मैंने बता दिया समझ गया ना जब आपके पेपर में आता आप ऐसे लिख ला हुआ जैसे मादो अक भरने के पांच तरीके लिख दो चार तरीके हो तो चार लिख दो ठीक है समझ गया ना यह बार ठीक अच्छा उस चे बाद में देखो बच्चो दूसरा पार्ट इसमें क्या होगा इसमें होगा है कि repetition जो है not allowed दूसरे पाइट दूसे में क्या वोला repetition not allowed तो ठीक है बही है अगर repetition allowed नहीं होगा तो क्या होगा यहां को आज कोई बता है तो बदिखो पहले तो आप बिल्कुल आजाद हो आप सकते हैं तो करें वर्ष हैं डॉढले ईसके बाद जैसे मालों कि आपने इहां पर फोर पोर уб ausge Shell बहर त़िया तो आप यहां पर बताओ कितने रास्ते बचिक क्योंकि वहोड़ीनिद्ट थे विरसकते हो मर सकते हो नगे-वर सकते हो तो आपके पास कितने चार अजानन के पास तो second place can we field field by four ways चार तरीके हैं मेरे पास इसी तरह से आप जैसे मालो इसमें से तीन बन दिया गया होगा आप यहां पे कौन कौन से नमबर बढ़ सकते हो one बढ़ सकते हो four बढ़ सकते हो five बढ़ सकते हो यह तो बढ़ सकते हो three ways तीन तरीकों से बढ़ा जा सकता है तो total number of ways कितने हो गए बच्चों five fours are twenty twenty into three sixty total number of ways हो गए sixty यानि साट तरीके से यह तीन डिजिट नमबर बनाए जा सकते हैं ठीक है अब देखो बच्चों second question मा देखू ध्यान से बढ़ो क्या कह रहा है कि how many three digits event numbers can be formed from the digit one two three four five six if digits can be repeated अच्छा अब देखो बच्चों हमें वापस वही करना है हमें तीन डिजिट का number ही बनाना है ठीक है लेकिन इस बार हमें कैसा number चाहिए event number चाहिए कैसा number चाहिए event number चाहिए तो बच्चों देखो ये भी मैंने आपनों को सिखाया हुआ है क्या कि event number कब होगा जिसके last में zero आ जाए two आ जाए four आ जाए six आ जाए तो वो event number चाहा जाता है जिसके last में इन में से कोई पिन डिजिट आ जाए वो क्या है event number है तो यार ध्यान से देखो पहले इसमें बताओ event number है कितने है ये देखो two है four है six है तो जब भी event की बात कह रहे है तो कहाँ चलना है पीचेस चलना है इता है तो बच्चों ये बताओ कि यहां पर पीचेस में देखना है कितनी चौइस है जिसके last में– two,four,six…,eat खुछ भी आ रहे तो यहां पर देखो 2 भी बढ़ सकते है 4 भी बढ़ सकते है 3 भी भर सकते है कितनी कितनी चौइस है 3 छोइस है यह नुध इन तीनों में से को भी नमब बढ़ तो थे यहां पर पर कितने ऑप्शन हो जाएंगे कितने देखो इन तीनों मैंसे फूब और दिया गया तो वो तो अब event number बनेगा ही बनेगा क्योंकि उसके last में two आ जाए चाहे four आ जाए चाहे six आ जाए ठीक है आप यहाँ पर कितनी choice बची और visit भी क्या है नतलब repetition भी क्या है allowed है repetition भी allowed है तो बच्चों आप यहाँ पर तो कुछ भी बढ़ लो तो one two three ठीक है four five six यहाँ पर तुमा कुछ भी बढ़ सकता हूँ क्यों क्यों क्योंकि repetition अलाओ है तो वापस यहाँ पर मेरे पास कितनी choice है छे choice है इसी तरह से यहाँ पर भी आप यह सारे नमबर इंद्ध कुछ भी बढ़ सकते हों क्योंकि repetition अलाओ है तो आप मेरे पास कितने option हो गए कितने option हो गए six into six into three तो क्या answer आएगा 36 into three यानी 108 यानी 108 इवेन नमबर बनाई जा सकते हैं किसको इन डिजिट्स को यूज करके कहां नहीं समझ में आई बोलो है ना थार्ड कोश्चन देको बच्चो पहले ध्यान से पढ़ दो इसमें क्या कह रहा है देको बच्चो उसमें बोला है how many four letter code can be formed using the first ten letter of English alphabet if no letter can be repeated okay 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 ठीक है ठीक है चौब अब देखो इसमें क्या बोला बच्चो हमें चार डिजिट का चार डिजिट का एक code बनाना होगा ठीक है और इसमें कह रहा है कि पहले दस अल्फबेट आप ले सकते हो तो दस अल्फबेट कांसे ओगा है A B C D E F G H I 10 में इन 10 में नहीं से आप कोई भी यहां पर भर सकते हो यहां पर भर सकते हो ठीक है अचार पर भर सकते हो ठीक तो ऐसे कितने कोड बन सकते हैं चार डिजट के यह से लेकर जे तक यूज़ करके तो भाईया फिर भाई कहानी अब आप मुझे बताओ यहां पर अगर मैं यहां पर क्या भर सकता हूं यह दस चीज़ें हैं यह दसों अप्शन में से मैं कोई भी चीज़ यहां भर दू कोई भी भर सकता हूं ना इसमें साफसा बोल दिया है कि कोई भी लेटर दोबारा रेपीट नहीं करना है यही तो भोला है आप जैसे मालो हैं यहां पर मेरे पास दना ना 10 एक तो मैंने भर दिया जी आप यहां पर कितने आहिए यह नोट यूस्या बचीन यहां पर में पीडिया अभ यहां पर थे सबने जया है कुछ है। एस तरह से करके किपने ऐसे कोड़ेंगे कितने नौ बोनेगे श्याजेंO तो बच्चों बताओ कितना ऐगा इसकांसर कितना ऐगा इसको मैंटिप्लाइग लो यार 109 जा 90 और 8 7 जा 56 तो ये कितना हो जाएगा 09 6 54 9545 50 50 50 40 यानि इतने पास्कोड इतने ओर वर्ड जो है वो बनाये जा सकते हैं ए से लेकर जे तक को यूज़ करके जब जब कोई भी लैटर रिपीट ना हो, ठीक है ना? फोर्थ कोश्चन लेको बच्चों ध्यान से लेको, इसमें क्या कह रहा है ना, पर एक बार आप अच्छे से पढ़ लीजिए, देखे इसमें बोल रहा है, इसमें बहुत कमाल की बात है, ध्यान से देखो, क्या दरना है हमें एक 5 डिजिट का, 5 डिजिट का, एक टेलिफोन नमबर बनाना है, ठीक है, इतना 5 डिजिट का, ठीक, और इसमें बोल दिया है, इसके जो सुरू के 2 डिजिट है, स्टार्टिंग के जो 2 डिजिट है, वो कौन से है, 6 और 7, ठीक है, ये चिट लोने बोल दी, ठीक है बई, चलो, ध्यान से लेको, अब हमारे पास के वाद 3 डिजिट बचे हैं, है ना, पाँच डिजिट का, जो हमें फोन नमबर बनाना है, उसमें दो डिजिट तो अलेडी भरे हुए, गोला 67 से तो स्टार्ट होना चाहिए, पहला नमबर 6, दूसरा 7, ठीक, आच्छा, और इसमें ये बोल रखा है, कि जो आपको नमबर लेने हैं, वो कहां से, 0 से 9 तक, और और क्या ले सकते हैं, तो 0 है, 1 है, 2 है, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ठीक, तो अगर आप ध्यान से दखूर बच्चो ये कितने होगा है, टोटल 10 नमबर होगा है, क्योंकि 0 इंक्लूडट, अच्छा, इसमें से 6 और 7 तो पहले ही यहां पर भरा जा चुका है, ठीक, अब बच्चो दे है, कि डिजट रिपीट नहीं होना चाहिए, बोले बैसमें, तो डिजट अगर रिपीट नहीं करना है, तो बच्चो दे को टोटल 10 नमबर 3 है हमारे पास, लेकिन 10 में से 2 तो यार पहले ही भर दिया गया, अब यहां पर, यहां पर कितने तरीकों से भरा जा सकता है, यह व होगा ने, फिर यह वाला, यह वाला कितने है, साथ तरीकों से, और फिर यह वाला, छे तरीकों से, तो इनमें से कोई भी नमबर आप यहां पर बढ़ सकते हो, जैसे सपोस मैंने यहां पर 2 भर लिया, ठीक, अब नमबर कितने बचे मारे पास, 10 में से 3 हड़ गया, अब कित उसके बाद कितने बचे एक दो तीन चार नंबर खतम हो गए अब छे बचे तरीकों से बढ़े जाएंगे कैने फटा इस पर तो इस तहरा से करके बहुत से नम्मर बन सकता है तो बस हमें यही बताना है तो पिर से वाई ऐ कि आप तो इसको multiply करोगे तो कितना मिल जाएगा इसको solve कर लो ठीक है तो इसको multiply करो 8 into 7 into 6 तो यह मिल जाएगा आपको 3 3 6 तो इतने तरीकों से यानि 336 तरीकों से आप यहां पर telephone number बना सकते हैं जिनकी starting कि डिजिट 6 और 7 गोगी बोलो आया समझ में ठीक है न अब देखो बच्चो कोश्चन में 5 में क्या बोला है a coin is tossed 3 times okay and the outcomes are recorded okay how many possible outcomes are there ठीक है बई देखो बच्चो एक सिक्का उच्छाला गया कितनी बार तीन बार उच्छाला गया ठीक है तीन बार तो अब मुझे यह बताओ यार कि जब भी सिक्का उच्छाला गाएगा कोई coin उच्छाला गाएगा तो उस पर 2 outcome आसकते हैं या head आएगा या tail आएगा ठीक तो यहां पर कितने outcome आसकते हैं अगर सिक्का तीन बार उच्छाला जाएगा कितने बेटा possible outcome हो सकते हैं तो टोटल आठ टोटल 8 outcomes आसकते हैं इफ कॉइं टॉच्छ थ्री ताइम ठीक है इतने बात समझ भाई सिक्स नंबर कोशन देखो बच्छो ध्यान से पड़ो देखे क्या बोल रहा है इसमें गिवें फाइफ फ्लैक्स ओफ डिफ्रेंट कलर ओके हाउ मैनी डिफ्रेंट सिग्नल्स कैन बी जन्रीटिव इफ इच सिग्नल रिक्वाइट डा यूज ऑफ टू फ्लैक्स ओके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है वन बलो दा अधर ओके दोट अच्छो इसमें क्या था गया है ध्यान से दूखो बहुत ध्यान से समझना बात को कि आ आपके था था यूफ् 150 अलग अलग रंके जंडे हैं पाउस छेंडे हैं जैसे मानूं एसे एक दो तीन चार पांच पांच आपके पास जंडे कोही एक ब्लाइग कलर बाब को वहें एक यला करीव होगा एक यल रेड फॉसे इस तरह से से एक साइन बोड बनाना होगा जैसे मालों यह किसी और कशलर का यह किसी और कशलर करें तो दो कलर को यूज़ करके ऐसे हमें क्या बनाना है सिगनल गोर्ट या साइन गोर्ट बनाना है ठीक यह चीड़ा आपने देखी होगी ऐसे बहुत ज़्यादा रोड़ लगा होता है ऐसे डाइं उड़े बाइं उड़े हैं वही चीज़ है तो अब मुझे बताओ बच्चू यह पांच कलर है मेरे पास तो मेरे पास option कितने हो ग अब यह लोग घतम तो मेरे पास पांच option थे ला यहां पर भरने के कितने option थे पांच option थे ठीक आप यहां पर भर गया तो यहां कितने बच्छन बचेंगे कितने चार ऑप्चन बचेंगे वह एक बढ़ जैसे मालो यहां पर मैंने green बढ़ दिया हुगा तो आप बताओ दो ही कलर लेने हो, हो सकता आप को दुसरे कलर ले लो पहले, ठीक, तो कितने बन जाएंगे, फाइफ इन्टू फोर, यानि 20 से आप साइन बोर्ड बना सकते हैं, ठीक है, बताओ, कुछ मुश्किल थी एक्सराइज, असान थी कि नहीं, तो मेड़ में हलुआ, है ना?